बूर्णिंग एबिवान, क्लास्टू सब्जेक्ट हिंदी, सबसे पहले हुआ पढ़ेंगे हिंदी बुक, हिंदी भार्टी पाठ आठ, कविता, ऐसा सुन्दर समय नखो उठो लाल अब आखे खोटो, पानी लाई हुँ मूँ दोलो बीती रात कमंदल फूले, मुन के उपर बाड़े जूले चिरिया चाप तुभी पेरो पर, बहने लगी हवा की सुन्दर नब में न्यारी लाली छाई, धर्तीनी प्याडी छभी पाई वो रूबा सुरज भूखाया, जर्मे बड़ी सुन्धरी छाया ऐसा सुन्दर समय नखो, मेरे प्यारे अबमार सो इस कमिता में एक माँ अपने बच्चे को सुबा उठाने का पर्यादन करती है और प्रकृति के सारे उत्मानों का वर्णन करते में कहती है कि हे मेरे लाग, तुम भूखो और अपनी आखे फोलो मैं तुम्हारे लिए पाई नाए हूँ, तुम उस पाई से अपना हाथ मूँ दोलो बीती राग, राग बीच चुकी है, और कमर के फूल जो है, वो भी खिल चुके है साथी साथ फुन फूलों पर भाड़े भी जो है, वो मर्रा रहे हैं इतना ही नहीं, हे मेरे लाग, चिडिया भी जो है, वो चहे कुथी है साथी साथ सुबब में वहादी सुन्दर, अती सुन्दर, प्यारी ख़वा भी बह रहनी है लग में यारी लाली च्छाई, इतना ही नहीं, आकास में लाली भी च्छाई है और धर्ती की जो उस हाली हड़ी है, वो भी बढ़ी प्यारी और मनखावर हो रही है गोरुबा सुरज उगाया, सुबा भो गई है, और सुरज जो है, वो उख चुका है साथ ही साथ, उस सुरज की सुनहरी च्छाया जल में दिखाई दे रही है इसलिए है मेले मदाल, तुम इतने सुन्दर समय को, यूही मुंसान मत करो, परवार मत करो उठो मेले प्यारे, तुम अब मत सो पांट नाई, महाँ भुजू स्टिक्रेश्ण पांच हजार साथ से कुछ और पहले की बात हैं, भारत की दसा बड़ी सोचनिय हो गई थी अने पापी राजा उत्पन हो गए थे, सबसे अधित अच्याचारी मतुरा का राजा कंस था कंस में अपने पीटा उभ्रसें, अपनी बेहन देव की और अपने बनोई वशुदेव को ही कारागर में डाल दिया था भाद्र पक्ष क्रिष्ण पक्ष की अश्टमी की थी, बुद्बर का दीन था खीक आधि राज को कारागर में दियर की गरगर से स्री क्रिष्ण का जनम हुआ उनका पागान कोशन गोपुल में यसोदा ने किया यसोदा नन्द की पत्मी थी, नन्द वशुदेव के मित्र थे गोपुल में बार बार राक्षाश आते थे, चुपात करते थे इसलिए जब स्री क्रिष्ण लगभग तीम बर्स के थे नन्द गाबा गोपुल छोड़कर बिंदा बन में बस गये स्री क्रिष्ण की सिक्षा दिक्षा गुरु शंदीपन के आश्टम में हुई सुदामा इनके बहुत बड़े और पिडिये बित्र थे आपस में धनी निर्धन का कोई वेत्भाव नहीं था दोनों बड़े हुए, सुदामा एक गरीब राम्न थे अपनी पत्नी के बार बार कहने पर वो एक बार स्री क्रिष्ण के यहां गए सुदामा ना जान पाए कि वे निर्धन है और स्री क्रिष्ण राजा है इस तरह यह उन्हों ने अजिती सकतार, स्री क्रिष्ण ने उन्हें बहुत साथ राज दिया स्री क्रिष्ण के मण में छोटे बड़े का कोई बेदभाव नहीं था स्री क्रिष्ण और सुदामा की मैंत्री सबे अमत देगी अब हम पढ़ेंगे मैटा नमबर वान, सब्दार लिको कारागार का मतलब होता है जेल संभर्स का मतलब होता है दराई सार्थी का मतलब होता है रग आने वाला सार्थी, सार्थी का मतलब होता है रग आने वाला नागरिक, नागरिक का मतलब होता है देश वासी नागरिक, नागरिक का मतलब होता है देश वाशी निर्भर, निर्भर का मतलब होता है आश्री निर्भर, निर्भर का मतलब होता है आश्री मैंटर नम्मर टू, पढ़ियाची सब, पार्वती, पार्वती का पढ़ियाची, गोडी, उमा, शीव, बंदर, बंदर का पढ़ियाची, कपी मर्कट हडी, बंदर, बंदर का पढ़ियाची, कपी मर्कट हडी, बिजली, बिजली का पढ़ियाची, चप्ला दामिनी तडी, भारा, बारा का पढ़ियाची, ब्रमाल मधुकर मधू, राक््षस, राक्षस पढ़ियाची, असूर देथ्या दानाव मेर्ट नमर थ्री, बिलो सर्थ नबी, नबी का बिलो प्राची आशा, आशा का बिलो निलाशा सुगन, सुगन का बिलो बुर्गान पंडिक, पंडिक का बिलो मूर मैर्ट नमर पूर, प्रश्नो के उत्तर दो कोशें नमर वर, श्रीक्रिष्न का जनम कहा और किसके गर्व से हुआ उत्तर, श्रीक्रिष्न का जनम मतुरा में देल्गी के गर्व से हुआ दूसरा प्राच, गीता का अमर संदेश क्या है दूसरा प्राच, गीता का अमर संदेश क्या है उत्तर, गीता का अमर संदेश है आत्मा आजर अमाजर गीता का अमर संदेश है आत्मा है